बिल दीक हो एर दोस्तों आज की विडियो आज की विडियो आप सभी लोग ले बहुत ही जादा इंपोर्टेंट होने वाली है गेम के अंदर 2.7 का अपडेट आने में सिर्फ और सिर्फ दोस्तों दो दीन बजगे हैं और गेम के अंदर आज एक फिर दोस्तों नोटिस देखने के लिए मिला है आज दोस्तों आज की इस विडियो में मैं आप लोग को कम्प्लीट तरीके से बीजमाई के निक्स अपडेट का शेड्यूल भी बताने वाला हूँ तो कुल मिला कि यह वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है वीडियो को लाइक करो शेयर करो चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना रॉयल पास थे रिलेटेट भी एक इंपोर्टेंट अपडेट है वो भी बताऊंगा तो सबसे पहले आप लोग देख पार है कि मैं बीजमाय के अंदर आ गया हूँ और यहाँ पे दोस्तों बीजमाय वालों ने अपने को बता दिया था कि गेम के अंदर जो अपडेट है वो यहाँ पे नौ तारिक को आएगा अला कि इन्होंने किलिरली नहीं बोला था आइटम वगरा रिवर्ड वगरा होगा वो आप कलेट कर लेना होगा ठीक है नौ तारिक से पहले तो आज के दिन दोस्तों मेल में यहाँ पे एक और मेल देखने के लिवला जहाँ पे यह बोलते हैं जल्द रिडीम कर लो जो भी चीज़े उसको यूज कर लो और आप लोग भी दोस्तों यह जो आर्पी आडवेंचर है इसको सब जो है ना भाई यहाँ पे कर लेना और यहाँ पे जो भी रिवार्ड वेगरा कलेट करने का होगा कर लेना क्यूंकि नौ तारिक के जो आज आ पाइंडर करके बताया गया जी हाँ अब इसके लावा दोस्तों जहाँ पे मैं अब आपको बताऊंगा बीजियो माई के 2.7 अपडेट का शेडियूल जी हाँ जो कि आप मेंसे सभी लोगों को जानना बहुत ज़ादा जरूरी है क्योंकि इतना टाइम के बाद गेम के आने वाले हीडेन अचीवमेंट्स जिसके उपर वीडियो मैं 2-3 दिन के अंदर वना दूं अपडेट आने के बाद ठीक है तो सबसे पहले हम लोग देख लेतने शेडियूल तो यहाँ पे दोस्तों जो 2.7 अपडेट का शेडियूल है एंड्रोइड के अंदर यह जो अप नौत आरीको ही iOS uses जितना भी हैना सब को जो है वो अपडेट मिल जाएगा जिया अड्य यहाँ पे इसका जो अपडेट है यह 4 पीम से 6 पीम तक आपको मिल जाएगा जिया अभी हलाकि अपडेट जो 4 पीम तक आज आता है और भाई iOS के अंदर क्या ओता है तो सभी जो है आ साड़े साथ वजे देखने के लिए मिल जाएगा जियां और आप इसको बड़ी सानी से परचेस कर सकते हो साड़े साथ वजे आप लोग का ब्रैंड न्यू रॉयल पास आ जाएगा एड़ आप लोग उसको बड़ी सानी से यूज कर सकते हो मतलब ऑविसली परचेस कर सकते हो 360 UC है 300 UC के अंदर और भाई देड भी उपर में देख पार हूँ कि इसका जो ending date है वो 13 तारीख ही है जियां तो इस तरीके से दोस्तो आप लोग का जो नया update का schedule है वो यही होने वाला है एक तरीके से मतलब एक तरीके सब 90% मान के चलो कि जो मैंने आपको schedule बताया ना इसी तरीके से रहने वाला है और जो timing मैंने बताया है तो भाई यही रहने वाला है क्योंकि आपको पता है on records पुराने टाइम में भी जब भी update आया है तो भाई इसी time के recording जो वो update रोल आउट होता है और सभी लोगों को दोस्तो जो वो update मिले लगता है धिरी धिरी device के compatibility के हिसाब से ध्यान रहे है यह update आपका play store के उपर आएगा और app store के उपर आएगा और यह एक बड़ा update होने वाला है I think दोस्तो 500-600 MB तक का यह update आपको देखने के लिए मिल सकता है जिसको आपको Google Play Store के उपर से obviously update करना पड़ेगा और अगर आपको update शो ना करे 11 बजे के बाद 12 बजे के बाद तो एक बारी प्लेश टूर के data को clear कर लिजेगा या आप भी जो माई के official website पर भी जाके getting into app मतलब प्लेश टूर पर क्लिक करके भी दिवास भी directly जो वो गेम को update कर पाओगे and I think game update होने के साथ ही आप लोगो जो dragon ball का mode है वो आपको game के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा लेकिन royal pass आपको 13 अगस को देखने के लिए मिलेगा तो ये complete तरीके से आप लोगो 2.7 अपडेट का schedule था जो मैंने आपको बता दिया उमीद है दोस्तो आज की वीडियो आपको पसंद आयोगे वीडियो को like करके share कर देना चाल पर पहली बाब तो subscribe करना thanks a lot for watching have a good day and bye bye दोस्तो